diabetes आज एक महामारी बन चुका है। हर घर में किसी न किसी को diabetes है और ज़्यादातर लोग अपने diabetes को रिवर्स नहीं कर पाते हैं। उनका शुगर लेवल जो है हमेशा अनकंट्रोल्ड रहता है। अनकंट्रोल्ड diabetes का मतलब क्या है कि आपका एच बी वन सी हमेशा एट के ऊपर रहता है या फिर आपका शुगर लेवल 300, 350, 400 तक रहता है। अगर आपको भी अनकंट्रोल्ड diabetes है, आपका शुगर लेवल हमेशा 300 के ऊपर रहता है और हर नुस्खे आपने आजमा लिया है, तो ये वीडियो आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम dr anupam ghosh है, मैं एक diabetes कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज मैं आप लोग को पांच ऐसे रामबाण उपाय बताऊंगा जो कि आप अगर अपनाएंगे तो आप अपने शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं, साथ ही साथ आप अपने diabetes को रिवर्स भी कर सकते हैं। ये पांच उपाय अगर आप अपनाएंगे अमृत के जैसा काम करेगा आपके diabetes के लिए। तो ये पांच उपाय जरूर अपनाइए। नंबर वन उपाय है डाइट। कौन सा डाइट फॉलो करें? दुनिया में बहुत सारे डाइट है और शायद आपने बहुत तरीके का डाइट भी ट्राई कर लिया होगा, लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। लेकिन डाइट के बिना आपका शुगर ठीक नहीं हो सकता है, आपका diabetes रिवर्स नहीं हो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपना diabetes को रिवर्स करें, शुगर को कंट्रोल करें, तो आपको diaafit diet फॉलो करना चाहिए। diaafit diet क्या है? ये एक कॉन्सेप्ट है, एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, एक कैलकुलेशन है जिसको मैंने छः साल के एक्सपीरियंस में डेवलप किया है। आज से छः साल पहले मुझे भी diabetes था, लेकिन मैंने अपनी diabetes एक साल के अंदर ही रिवर्स कर लिया था। और ये कैसे संभव हुआ? ये रिसर्च के बेसिस पे ही संभव हुआ, प्रॉपर न्यूट्रिशन नॉलेज के बेसिस पे ही संभव हुआ। तो अगर आप भी अपना diabetes रिवर्स करना चाहते हैं तो diaafit diet को फॉलो करिए। diaafit diet एकमात्र डाइट है जहां पे आपको बैलेंस डाइट दिया जाता है। बैलेंस डाइट का मतलब क्या है कि आपको प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट, ये तीनों चीज़ का जो है एक बैलेंस वे में आपको दिया जाता है। साथ ही साथ ये प्रिसीजन न्यूट्रिशन के बेसिस पे है। प्रिसीजन न्यूट्रिशन का मतलब होता है कि किसको कौन सा खाना चाहिए। किसी को रोटी खाने से शुगर बढ़ जाती है, किसी को चावल खाने से शुगर बढ़ जाती है, तो ये हम आइडेंटिफाई करते हैं और आपको वही खाना हम देते हैं जो कि आपके बॉडी के लिए सूटेबल है। ये एकमात्र डाइट ऐसा है जिसमें आपको कोई अपना जो खाते आ रहे हैं उसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नॉनवेज खाते आ रहे हैं तो हम आपको वेजिटेरियन नहीं बना देंगे, अगर आप वेजिटेरियन खाते हैं तो हम आपको वेगन नहीं बना देंगे। diaafit diet में आप सब कुछ खा सकते हैं, आप पनीर भी खा सकते हैं, आप चिकन भी खा सकते हैं, मटन भी खा सकते हैं, एग्स भी खा सकते हैं, दूध भी पी सकते हैं। यही सबसे खास बात है diaafit diet का। खास बात इसलिए है क्योंकि इसको मैंने अपने एक्सपीरियंस से, अपने diabetes रिवर्स करने के बाद, हज़ारों लोगों के diabetes रिवर्स करने के बाद तैयार किया है। तो क्या है ये diaafit diet? इसमें सबसे पहले आपको total daily energy expenditure calculate करना है, उसका 26% या उसके नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है 1.5 से लेकर 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है और जो रिमेनिंग कैलोरीज है वो आपको हेल्दी फैट से लेना है। ये है diaafit diet. diaafit diet को अगर आप पाँच से छः महीने फॉलो करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपका शुगर लेवल धीरे धीरे करके कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। 300 के ऊपर शुगर जो है वो तीन से छः महीने के अंदर आप देख सकते हैं कि 180 के नीचे आना शुरू हो जाएगा और बहुत जल्दी आप अपना डायबिटीज़ को रिवर्स भी कर सकते हैं। एच बी वन सी जो आठ के ऊपर रहता है उसको आप साढ़े छः के नीचे भी लेके आ सकते हैं। अब आते हैं हमारा दूसरा तरीका। दूसरा तरीका है ब्लड शुगर को कम करने का, वो है एक्सरसाइज। लेकिन ज़्यादातर लोग जो है वो योगा करते हैं या वॉकिंग करते हैं। अगर आप योगा करेंगे या वॉकिंग करेंगे वो अच्छी बात है, नो डाउट, लेकिन आपका शुगर लेवल कम नहीं होगा, आपका डायबिटीज़ रिवर्स नहीं होगा। अगर आप अपना डायबिटीज़ को रिवर्स करना चाहते हैं तो आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करना ज़रूरी है। जब आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करते हैं तो आपका मसल बनता है, जब आपका मसल बनता है तो आपका बॉडी इंसुलिन सेंसिटिव होता है। बॉडी को इंसुलिन सेंसिटिव करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि type two diabetes insulin resistance के कारण होता है और अगर आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक करना है तो diaafit diet को फॉलो करिए, साथ ही साथ स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करिए तो आपको दुगना बेनिफिट मिलेगा। इसके साथ अगर आप योगा करना चाहते हैं, रनिंग करना चाहते हैं, स्विमिंग करना चाहते हैं, साइकिलिंग करना चाहते हैं, योगा करना चाहते हैं, सब करिए, तभी जाके आपको फ़ायदा मिलेगा जब आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करेंगे। तो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है, इससे आपके शुगर लेवल को कम करने में जल्दी मदद मिलेगा। अगला तरीका है एक अच्छी नींद लेना। ज़्यादातर लोग नींद पे फोकस नहीं करते हैं और उनका शुगर लेवल हमेशा हाई रहता है, खास करके फास्टिंग ब्लड शुगर। अगर आप एक अच्छी नींद लेंगे तो आप देख सकते हैं कि सुबह जब आप उठते हैं तो आपका फास्टिंग ब्लड शुगर भी काफ़ी हद तक कम आएगा। बहुत सारे लोगों को मैंने ये देखा है कि जैसे ही वो उठते हैं वो कहता है कि सर मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा है और इसको हम कम नहीं कर पा रहे। वो इसीलिए क्योंकि वो नींद नहीं लेते हैं ठीक से, और नींद ना लेने का कारण है कि बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम होता है उनका। तो स्क्रीन टाइम कम करिए, टीवी कम देखिए, मोबाइल कम देखिए, सात से आठ घंटा सोइए और जब आप सात से आठ घंटा एक अच्छी नींद लेंगे तब आपका फास्टिंग ब्लड शुगर भी कम होगा और जब आपका फास्टिंग ब्लड शुगर कम होगा तो ऑटोमेटिकली आपका एच बी वन सी भी कम आ जाएगा। अगला तरीका है स्ट्रेस को कम करना। बहुत लोगों को स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है। आजकल हर किसी को कुछ ना कुछ स्ट्रेस रहता है, किसी का जॉब का स्ट्रेस है, किसी को फैमिली का स्ट्रेस है, किसी को पैसे कमाने का ज़्यादा स्ट्रेस है, किसी का लड़ाई झगड़ा हो जाता है उससे स्ट्रेस है, किसी का रिलेशन टूट गया उससे स्ट्रेस है, किसी का घर में कोई डेथ हो गया उससे स्ट्रेस है। तो बहुत तरीके का स्ट्रेस हो सकता है। तो अगर आपको भी स्ट्रेस है उसको कम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब भी आप स्ट्रेस में रहते हैं आपका बॉडी कॉर्टिसोल रिलीज़ करता है, ग्लूकागोन रिलीज़ करता है और जिसके कारण आपका शुगर लेवल हमेशा बढ़ा हुआ आता है। तो स्ट्रेस को जब तक आप कम नहीं करेंगे आपका शुगर कंट्रोल में नहीं आ सकता है। स्ट्रेस कम करना बहुत ज़रूरी है और कैसे करेंगे? म्यूज़िक सुनिए, कुछ हॉबीज़ में इन्वॉल्व हो जाइए, कहीं घूमने चले जाइए, दोस्तों से बात करिए। तो इस तरह के एक्टिविटीज़ जब आप करेंगे तो आपका स्ट्रेस लेवल कम होगा। मेडिटेशन आप कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, कोई किताब पढ़ सकते हैं, इससे भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रिलीफ होता है। तो स्ट्रेस रिलीफ करना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके आपका शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल्ड रहेगा। और आखिरी रामबाण उपाय है पानी। जी हाँ दोस्तों, पानी। अगर आप सही मात्रा में सही तरीके से पानी नहीं पियेंगे तो आपका शुगर लेवल हमेशा हाई रहेगा। जिनको भी अनकंट्रोल्ड diabetes रहता है वो बार बार पेशाब करते हैं, यूरिनेट करते हैं, जिसके कारण उनका बॉडी हमेशा डिहाइड्रेटेड रहता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका बॉडी डिहाइड्रेटेड हो गया है। तो इसलिए पानी ज़्यादा पीजिए। जब भी आप डिहाइड्रेटेड रहेंगे तो आपके जो ब्लड सेल्स है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है और जिसके कारण आपकी एच बी वन सी, आपका ब्लड शुगर लेवल हमेशा ज़्यादा रहता है। तो अगर आप चाहते हैं कि ब्लड शुगर को कम करे तो पानी ज़्यादा मात्रा में आपको पीना ज़रूरी है। मैंने बहुत सारे वीडियोस में ये कहा है कि कितना पानी पीना चाहिए, जब प्यास लगे तब पीना चाहिए और यूरिन अगर आपका येलो कलर है तो पीना चाहिए। लेकिन अगर आपको diabetes है और आपका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा हाई है तो ये एक कारण हो सकता है और आपको उस कंडीशन में थोड़ा पानी ज़्यादा पीना चाहिए। ज़्यादा पानी पियेंगे तो आपका खून जो है वो भी पतला हो जाएगा। खून जब पतला होगा तो ऑटोमेटिकली आपका शुगर लेवल भी कम आने लगेगा। तो दोस्तों ये था पांच ऐसे रामबाण उपाय जो कि आपके लिए अमृत का काम करेगा। तो इस वीडियो को पांच लोगों तक ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि हर घर में किसी न किसी को diabetes है आज के डेट में और उनको समझ में नहीं आता कि sugar ko kaise control karen, diabetes को कैसे रिवर्स करें। तो आपके इस वीडियो को शेयर करने से उनको काफ़ी लाभ हो सकता है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।